हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज बात करेंगे तीन high growth stocks के बारे में, जो कि अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो वो आपके पोर्टफोलियो की ट्रैजेक्टरी को काफ़ी इंप्रूव करेंगे। इनमें से दो स्टॉक जो है मिड कैप कैटेगरी से बिलोंग करते हैं एंड एक स्टॉक जो है स्मॉल कैप कैटेगरी से बिलोंग करता है। बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो स्टॉक डिस्कस करेंगे वो बिल्डिंग मटेरियल बनाने वाली कंपनी है एंड इंडिया की एक लीडिंग कंपनी है जो कि एक मिड कैप स्पेस से बिलोंग करती है। सेकंड स्टॉक जिसकी बात करेंगे वो इलेक्ट्रॉनिक्स अप्लायंसेज बनाने वाली कंपनी है एंड ये भी मिड कैप स्पेस से बिलोंग करने वाली कंपनी है। थर्ड कंपनी की अगर बात करें तो वो इंडस्ट्रियल मशीनरी बनाने वाली कंपनी है एंड ये स्मॉल कैप स्पेस से बिलोंग करती है। बिल्डिंग मटेरियल बनाने वाली कंपनी ने पिछले फाइव इयर्स के अंदर अपने इन्वेस्टर्स के पैसे को सिक्स टाइम किया है। इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंस बनाने वाली कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स के पैसे को लास्ट पाँच सालों में छः गुना किया है एंड इंडस्ट्रियल मशीनरी बनाने वाली कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स के पैसे को लगभग एट टाइम्स किया है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे मल्टी बैगर रिटर्न इन स्टॉक्स ने बना के दिए हैं एंड जो इनकी ग्रोथ है वो अभी भी जारी है एंड साथ में जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की तरफ इंडिया का जोर है उसकी वजह से ये स्टॉक फ्यूचर में भी बहुत अच्छा करेंगे। तो किसी भी बाई ऑन डिप्स पे या इन स्टॉक्स को स्टैगर्ड मैनर में आपको बाय करना चाहिए। बिना किसी देरी किए सबसे पहले स्टॉक के बारे में बात करेंगे, वो है APL Apollo tubes. Currently एक हज़ार सत्तावन के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है एंड ये इसके लास्ट पाँच साल का आप ग्राफ देख सकते हैं। काफ़ी शानदार अपसाइड इसने 2020 के बाद से दिखाई है। पिछले अराउंड ढाई साल में इस स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न दिए हैं। इस स्टॉक ने अपने इन्वेस्टर्स के पैसे को सिक्स टाइम से भी ज़्यादा किया है लास्ट पाँच सालों के अंदर। एपीएल अपोलो ट्यूब्स की अगर बात करें तो it is one of India's leading branded steel product manufacturing company है, जिसका हेडक्वार्टर दिल्ली एनसीआर में है एंड अलग अलग जगह पे इनके मैन्युफैक्चरिंग प्लांट भी है। इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस अगर इनकी बात करें जो ये स्टील ट्यूब्स बनाते हैं उनकी, तो हाउसिंग सेक्टर के अंदर infrastructure, irrigation, solar plant, green house and engineering, इन सारे ही सेक्टर्स में ये काम आते हैं। इनके ग्रोथ जो ये सीख कर रहे हैं वो कर रहे हैं sky skyscrapers, infrastructure, airport and warehousing, इन चारों फील्ड के अंदर इनसे ग्रोथ, इनको ग्रोथ मिलने वाली है। डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क काफ़ी स्ट्रांग है, 800 प्लस डिस्ट्रीब्यूटर है इनके एंड पचास हज़ार से भी ज़्यादा रिटेलर्स इनके प्रोडक्ट को इंडिया, पैन इंडिया के अंदर सेल करते हैं। अब अगर कुछ फंडामेंटल की बात करें तो 26,000 करोड़ मार्केट कैप वाली कंपनी है जो कि मिड कैप स्पेस से बिलोंग करती है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 34.7 का है, काफ़ी अच्छे लेवल पे रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें जो कि शेयर होल्डर की टोटल इक्विटी है, उसके ऊपर मैनेजमेंट कितना रिटर्न बनाने में कैपेबल है तो वो 28.2% का है, जो कि काफ़ी अच्छे लेवल पे नजर आता है। डेट टू इक्विटी रेशियो की बात करें तो 0.26 है, मींस नेग्लिजिबल डेट है कंपनी के ऊपर। And three year profit growth की बात करें तो 55.5% का है, मींस कंपनी लगातार अपने प्रॉफिट को ग्रो करने कर पाने में भी कैपेबल है। अब आप देख सकते हैं लास्ट पाँच साल का आप प्रॉफिट देखेंगे तो ऐसा नहीं है सिर्फ शेयर प्राइस के अंदर ही जंप देखने को मिला है। कंपनी के प्रॉफिट के अंदर भी आपको सेम चीज़ देखने को मिलेगी। एंड ऐसी इक्वेशन आपको जहां भी मिले उन स्टॉक्स पे आपको विश्वास करना चाहिए। 2018 में कंपनी 158 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया था, तो 2022 में कंपनी ने पाँच सौ फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टी सेवन करोड़ का नेट प्रॉफिट कंपनी ने जनरेट किया है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात करें तो 34% का स्टेक प्रमोटर के पास है। म्यूचुअल फंड एंड जो अदर डीआईआई है उनके पास अराउंड 10% का स्टेक दिखता है। एफआईआई के पास अराउंड 25% का स्टेक है एंड रिटेलर्स के पास ओनली 29% का स्टेक दिखता है। तो जो इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग है वो भी काफ़ी अच्छी है इस स्टॉक के अंदर। एंड ये स्टॉक अगर आपके पोर्टफोलियो में नहीं है तो आप किसी मेजर डिक्लाइन की वो आशा करके नहीं बैठें। आप ऐसे स्टॉक्स को धीरे-धीरे अपने पोर्टफोलियो में या मंथली बेसिस पे कुछ क्वांटिटी में ऐसे स्टॉक को बाय करना स्टार्ट करना चाहिए। आपको ऐसे वेट नहीं करना चाहिए कि किसी फाइन डे मार्केट ज़्यादा क्रैश होगा तो हम इसे बाय करेंगे। उस दिन आप फिर भी बाय कर सकते हैं, लेकिन ऐसे स्टॉक आपको अगर मौका नहीं देते हैं तो अगर आपके पोर्टफोलियो में ये नहीं होंगे तो ये आपके पोर्टफोलियो की जो परसेंटेज बेसिस पे आपको ग्रोथ वो नहीं दे पाएंगे जिनके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है। सेकेंड स्टॉक की बात करेंगे वो है डिक्सन टेक्नोलॉजीज। ये करंटली चार हज़ार एक सौ four thousand one hundred and eighty nine के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। लास्ट पाँच सालों में अराउंड 700% के रिटर्न इस स्टॉक ने दिए हैं, मतलब अपने इन्वेस्टर्स के पैसे को एट टाइम्स किया है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को इंडिया ने जब से बढ़ाव देना स्टार्ट किया है, आप देख सकते हैं 2020 के बाद से इन स्टॉक्स के अंदर काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली है। इवन डिक्सन टेक्नोलॉजीज के स्टॉक की बात करूं तो ये अपने रिसेंट हाई से अराउंड 25% के डिस्काउंट पे भी अवेलेबल है, तो आप इस स्टॉक को करंट लेवल पे भी बाय करने के बारे में सोच सकते हैं। डिक्सन टेक्नोलॉजीज का नाम लेते ही आपके मन में एक बात आनी चाहिए कि ब्रांड बिहाइंड द ब्रांड्स। तो जितने भी ब्रांडेड टीवी है, लाइटनिंग प्रोडक्ट है, वॉशिंग मशीन्स है, मोबाइल फोन्स है, सिक्योरिटी सिस्टम्स है, उन सारे ही जो डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स है वो इनसे ही मैन्युफैक्चर करवाते हैं। लाइक अगर टीवी की बात करूं तो Samsung, Panasonic, Panasonic, Xiaomi, TCL, OnePlus, ये सारे इनसे टीवी मैन्युफैक्चर करवाते हैं। लाइटनिंग प्रोडक्ट की बात करूं तो Philips, Havells, Syska, Bajaj, Wipro and Orient, ये सारे अपने लाइटनिंग प्रोडक्ट जो है इनसे ही प्रोड्यूस करवाते हैं। इसके अलावा सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन्स की बात करूं तो ये Godrej, Samsung, Lloyd and Panasonic के लिए बनाती है। एंड इसके अलावा company mobile phone and security system manufacturing के अंदर भी काम करती है। तो काफ़ी डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है अपने आप में ही एंड ये स्टॉक भी काफ़ी अच्छा है। मिड कैप कैटेगरी से बिलोंग करता है, जो कि अगर इसी टाइप से ग्रोथ दिखाता रहा तो अब लार्ज कैप कैटेगरी के अंदर भी जल्द ही फॉल करने वाला है। मार्केट कैप की बात करें तो 24,000 करोड़ है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, जितनी कैपिटल एम्प्लॉयड कैपिटल बिजनेस के अंदर एम्प्लॉयड है उस पर कितना रिटर्न बनाती है कंपनी, तो वो 22.5% है। एंड शेयर होल्डर्स की टोटल इक्विटी के ऊपर 21.9% का रिटर्न कंपनी देने में कैपेबल है। डेट टू इक्विटी रेशियो की बात करें तो वो 0.67 का है, ज़्यादा डेट नहीं है कंपनी पे। एंड थ्री ईयर के प्रॉफिट ग्रोथ की बात करूं तो वो 44.4% का है। कंपनी अपने प्रॉफिट को लगातार इंक्रीज कर रही है। आप दिए गए पिक्टोरियल चार्ट के अंदर भी देख सकते हैं 2018 में कंपनी ने 60 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया था, तो 2022 में कंपनी ने करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया है। तो फोर टाइम्स तो इसका प्रॉफिट ही हुआ है। एंड तो आप देख सकते हैं कि इसी टाइप से शेयर प्राइस के अंदर भी आपको ग्रोथ देखने को मिली है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो 34 परसेंट प्रमोटर्स के पास है, mutual fund and other DII के पास अराउंड 8 परसेंट का स्टेक है, एफआईआई के पास 15 परसेंट का स्टेक है। एफआईआई एंड डीआईआई दोनों ने ही अपनी होल्डिंग को इस पर्टिकुलर स्टॉक में कम करी है, लेकिन प्रमोटर की होल्डिंग 35 परसेंट जो थी वहाँ लगभग कांस्टेंट दिखती है। नेक्स्ट स्टॉक की बात करेंगे जो कि इंडस्ट्रियल मशीनरी बनाने वाली कंपनी है। करंटली शेयर प्राइस 2000 के आसपास है। लास्ट फाइव इयर्स में इस कंपनी ने 774 परसेंट के रिटर्न दिए है, इवन फाइव इयर्स से भी कम के समय में। तो इसने अपने इन्वेस्टर्स के पैसे को अराउंड नाइन टाइम्स किया है। एंड करंटली अगर देखा जाए तो इस प्राइस के अंदर ये कंपनी ने काफ़ी देर तक अपना समय बिताया था। एंड रिसेंटली इस स्टॉक के अंदर जो गोल्डन क्रॉसओवर है टेक्निकल चार्ट में वो देखने को मिला था। रिसेंटली इसके ऊपर मैंने एक शॉर्ट्स भी अपलोड किया है एंड वहाँ से इस स्टॉक के अंदर काफ़ी अच्छी अराउंड 25 परसेंट की तेज़ी लास्ट तीन दिन के अंदर ही देखने को मिली है। ये corrosion resistant glass lined equipment बनाती है जो कि basically pharmaceutical and chemical industries में काम आते हैं एंड इस पर्टिकुलर मामले में ये 50 परसेंट से ऊपर का मार्केट शेयर रखती है। तो एक तरीके से ये मोटेड स्टॉक भी है। एंड मार्केट कैप की बात करें तो ये एक स्मॉल कैप कंपनी है जो कि नौ हज़ार करोड़ मार्केट कैप रखती है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड पंद्रह परसेंट के आसपास दिखता है, रिटर्न ऑन इक्विटी भी पंद्रह परसेंट के आसपास दिखता है, जो कि अगेन पंद्रह परसेंट के ऊपर के R O C and R O E अच्छे लगते हैं। डेट टू इक्विटी रेशियो की बात करें तो वो 1.21 का है, थोड़ा सा हायर साइड पे इस कंपनी का डेट है। वन से ऊपर का अगर डेट टू इक्विटी रेशियो हो तो वो थोड़ा हम ज़्यादा ही ज़्यादा के मामले में ही कंसिडर करते हैं। थ्री ईयर प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो वो 15.8 परसेंट है। टू डिजिट की प्रॉफिट ग्रोथ हमेशा अच्छी मानी जाती है। अब अगर प्रॉफिट की बात करें तो 42 करोड़ का प्रॉफिट 2018 में जनरेट किया था, देन 2019 में 50 करोड़, 2020 में 71 करोड़, 21 के अंदर 73 करोड़, 2022 के अंदर 85 करोड़। तो आप देख सकते हैं कंपनी 9000 करोड़ की कंपनी ईयरली बेसिस पे अराउंड 100 करोड़ का प्रॉफिट अगले फाइनेंशियल ईयर तक जनरेट करेगी। तो वो एक काफ़ी अच्छी बात इस पर्टिकुलर कंपनी के लिए दिखती है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो 54 परसेंट का स्टेक प्रमोटर्स के पास है, जो कि पिछले काफ़ी टाइम से कांस्टेंट नजर आता है। Even mutual fund and FII ने अपनी होल्डिंग को इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर पिछले कुछ क्वार्टर्स से कम किया है। रिटेलर्स एंड अदर्स के पास 27 परसेंट का स्टेक है, तो promoter FII and DII के पास अराउंड 73 परसेंट का स्टेक दिखता है, जो कि हायर साइड पे ही नजर आता है। तो ये थे तीन स्टॉक जो कि ग्रोथ के मामले में एंड मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में सेक्टर से बिलोंग करने की वजह से ये स्टॉक आगे भी अच्छी ग्रोथ दिखा सकते हैं। तो इन पर्टिकुलर स्टॉक्स को आप नीचे के लेवल पे या स्टैगर्ड मैनर में हर महीने की एसआईपी के तौर पे इन पर्टिकुलर स्टॉक्स में बाइंग कर सकते हैं। बट इस वीडियो को आप as a educational video consider करें, क्योंकि ये कोई बाई या सेल रिकमेंडेशन नहीं है। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से ज्वाइन कर सकते हैं एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, जैसे कि मैं देखता हूँ कि अराउंड 55% जो लोग वीडियो देखते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, बिना सब्सक्राइब किए ही वीडियो देखते हैं। तो आप सब्सक्राइब जरूर करें जिससे आपको वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पे मिले। एंड टेलीग्राम चैनल पे भी मैं ऐसे पोस्ट डालता हूँ जिससे कि आपको कोई भी वीडियो मिस करने का मौका नहीं मिलेगा। तो आपको ये दोनों ही चीज़ें ज़रूर करनी चाहिए। Thank you for watching this video.